Hello guys, welcome back in a new video and आज हम देखने वाले हैं the most popular Nissan Magnite. And ये कार इतनी ज़्यादा पॉपुलर है क्योंकि इस कार ने ही पूरी कंपनी को इंडिया में टिका रखा है। तो you can see the popularity of this car, क्योंकि यार इतना ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट निकाला है निसान ने एट दिस प्राइस पॉइंट, क्योंकि कोई कार इतने फीचर्स एंड इतना अच्छा लुक्स इस प्राइस पॉइंट में नहीं देता है आज के टाइम में। प्राइस की बात करें so it is a base variant and ये कॉस्ट करता है सेवन लैक्स ऑन रोड। ओके, 7 लाख रुपए में यार आज के टाइम में वैगनार और टियागो इस तरह की छोटी गाड़ी आती है, वहीं पर आपको इस प्राइस पॉइंट में निसान प्रोवाइड कर रहा है अच्छे खासे साइज़ की एसयूवी गाड़ी। You can see the looks, कितने ज़्यादा प्रीमियम लुक्स इसमें देखने को मिल जाते हैं। यू कैन सी फ्रंट काफ़ी ज़्यादा बोल्ड फ्रंट व्यू इसमें देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आ जाती है निसान की badging and this is a grille. Chrome insertings मिल जाती है यहाँ पर एंड यहाँ पर भी क्रोम इंसर्टिंग्स देखने को मिल जाती है। एंड हेडलाइट्स की बात करें तो इतनी ज़्यादा प्रीमियम स्लीक सी इसमें हेडलाइट्स देखने को मिल जाती है and these are in halogen. मतलब लुक्स इतने ज़्यादा अच्छे हैं ना इस कार के, मतलब इस प्राइस पॉइंट में कोई कार इतने ज़्यादा अच्छे लुक्स आपको प्रोवाइड नहीं करती है। You can see. And side से बात करें, मतलब this is a base variant and कहीं से भी आपको बेस वेरिएंट वाली फील नहीं आने वाली है इस कार में। एंड फीचर्स तो इतने ज़्यादा दिए हुए हैं जो कि और ब्रांड्स मिड वेरिएंट में देते हैं ना फीचर्स, वो निसान ने इसके बेस वेरिएंट में दिए हैं। Everything we will see in detail. सबसे पहले बात कर लेते हैं साइड लुक की। यू कैन सी कितनी ज़्यादा अच्छी लगती है कार। यहाँ पर आ जाती है magnite, Nissan magnite की बैजिंग। ब्लैक आउट में आते हैं ओ आर वी एम, बट अच्छी चीज़ ये है कि बेस वेरिएंट में भी जो इसके डोर हैंडल्स हैं ना बॉडी कलर में दिए हुए हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। एंड टायर्स की बात करें तो इस तरह से आ जाते हैं इसमें rim wheels and these are 16 inches tyres, तो अच्छा खासा प्रोफाइल मिल जाता है टायर्स की। एंड फ्रंट में मिल जाते हैं इसमें डिस्क ब्रेक्स। यहाँ पर आ जाता है इंडिकेटर फेंडर पर। You can see the side look, काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। एंड बेस वेरिएंट में ही मिल जाती है इसमें रूफ रेल्स, देख रहे हो। एंड पीछे से तो कार अल्टीमेट लगती है, मतलब कोई इसको बता ही नहीं सकता कि बेस वेरिएंट है कि टॉप वेरिएंट है, क्योंकि बेस वेरिएंट में कंपनी ने दे दिया है यहाँ पर रेयर वाइपर एंड डीफॉगर्स। मतलब फीचर्स तो इस कार में भर भर के दिए हैं यार, 7 लाख रुपए में इतने ज़्यादा फीचर्स, अमेजिंग। यहाँ पर मिल जाती है निसान की बैजिंग एंड यहाँ पर आ जाता है magnite इस तरह से लिखा हुआ। टेल लाइट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, यू कैन सी. एंड नीचे बात करें स्किड प्लेट मिल जाती है इस तरह से ब्लैकआउट में। एंड टायर्स की जो विड्थ है ना काफ़ी अच्छे चौड़े मिल जाते हैं टायर्स, यू कैन सी.
सो एक्सटीरियर से तो यार इसमें एक भी नेगेटिव नहीं है कार में, अगर मैं बताऊँ। अमेजिंग है यार, 7 lakh रुपए में इससे अच्छी गाड़ी मुझे नहीं लगता अभी तक कोई होगी इंडिया में। And that's why this is the top selling car in this segment. की की बात कर लेते हैं तो इस तरह से मिल जाती है इसमें नॉर्मल की, ऑब्वियसली यार बेस वेरिएंट है तो रिमोट की आप एज एसेसरीज में लगवा सकते हो। एंड इंजन की बात करूँ तो this is a 1.0 petrol engine, turbo charge भी आता है इसमें एंड ऑटोमेटिक भी आता है। ये है इसका 1.0 मैनुअल इन पेट्रोल एंड ये जनरेट करता है 71 B H P and 96 N M का टॉर्क, तो डिसेंट मिल जाती है पावर। अब चलते हैं इंटीरियर में एंड इंटीरियर तो यार इसका अमेजिंग है। You can see the door panel, 7 lakh रुपए में बेस वेरिएंट मिल रहा है इसका। And you can see base variant में ऑल 4 पावर विंडोज़ देख रहे हो एंड सॉफ्ट टच, मतलब यार अमेजिंग यार, फीचर्स तो भर भर के दिए है इसमें। एंड यहाँ पर भी सिल्वर इंसर्टिंग्स आ जाती है, स्पीकर वगैरह एंड इंफोटेनमेंट सिस्टम इसमें नहीं आएगा ऑब्वियसली यार, मतलब हर चीज़ थोड़ी दे देगी अब company. And door panel you can see कितना ज़्यादा प्रीमियम लगता है इसमें। O R V M adjust करने के लिए यहाँ पर आ जाती है नॉब। सीट्स की बात करें तो फैब्रिक सीट्स आ जाती है with very good comfort and front में आ जाते हैं इसमें एडजस्टेबल हेडरेस्ट, तो सीट्स का कंफर्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आप चलते हैं इंटीरियर में एंड इंटीरियर देखो यार, मतलब मतलब एक बार इसका इंटीरियर देखो कितना ज़्यादा प्रीमियम, डुअल शेड में मिल जाता है वाइट एंड ब्लैक, कितना ज़्यादा अच्छा लगता है यार, मतलब अमेजिंग यार। 7 lakh रुपए में आपको कोई कार प्रोवाइड नहीं करती इतना ज़्यादा प्रीमियम इंटीरियर, देख रहे हो। एंड स्टेयरिंग की बात करें तो स्टेयरिंग भी देख लो, मतलब यहाँ पर भी इन्होंने सिल्वर इंसर्टिंग्स दी है, कहीं से भी नहीं लगती कार की आप कार आपकी बेस वेरिएंट है। निसान की बैजिंग एक बार की लगा लेते हैं एंड इसका इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर देखते हैं। So you can see the instrumental cluster काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम एंड डिजिटल क्लस्टर मिल जाता है यहाँ पर। यहाँ पर आपको क्लस इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं मिलेगा, वो एज ए एसेसरी आप इसमें लगवा सकते हो यार, वो कोई बड़ी बात नहीं है। एंड यहाँ पर आ जाता है बूट ओपन करने के लिए button, hazard lamps and this is for the fog वॉग हटाने के लिए। यहाँ पर आ जाता है फ़ोन को रखने के लिए स्पेस एंड सेंट्रल कंसोल देखो कितना ज़्यादा यूनिक और प्रीमियम मिलता है। एंड गियर बॉक्स की बात करें ना तो गियर बॉक्स देखो यार, बेस वेरिएंट में कितना ज़्यादा प्रीमियम देखने को मिल जाता है। 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स, अमेजिंग यार, फिट एंड फिनिश काफ़ी ज़्यादा अच्छी है एंड काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है कार। एसी कंट्रोल्स भी देख लो कितने ज़्यादा अमेजिंग देखने को मिल जाते हैं।
एंड यहाँ पर आ जाता है एक ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट एंड अगेन यहाँ पर भी मिल जाता है डिसेंट स्पेस। सो इंटीरियर काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम देखने को मिल जाता है। एंड स्टीयरिंग की बात करें तो स्टीयरिंग आ जाता है यहाँ पर टिल्ट एंड इस तरह से। And T P M S everything is there and cluster सारी इंफॉर्मेशन वगैरह आ जाती है यहाँ पर। You can see the dashboard काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। एंड ग्लव बॉक्स भी देखो कितना ज़्यादा बिग साइज़ का मिलता है, अमेजिंग यार। एंड डोर को लॉक करने के लिए आपको यहाँ पर इस तरह से नॉब भी मिलेगी। ओके एंड एसी वेंट्स का जो डिज़ाइन है कितना ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, सिल्वर साटन फिनिशिंग के साथ में यहाँ पर अच्छा लगता है काफ़ी। I R V M आ जाता है डे एंड नाइट एडजस्टेबल, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। मतलब बेस वेरिएंट में एवरीथिंग is there. Sun visor आ जाता है इस तरह से, को पैसेंजर साइड में आ जाता है I R V O vanity mirror. And base variant में मिल जाता है सॉफ्ट क्लोज के साथ में ग्रैब हैंडल। देख रहे हो, मतलब फीचर्स तो यार अमेजिंग है फीचर्स को तो। एंड यहाँ पर आ जाते हैं दो cup holders and decent size का स्पेस यहाँ पर। एंड कार काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है यार, अमेजिंग यार। एंड नीचे मिल जाते हैं इस तरह से pedals, you can see. And यहाँ पर आ जाता है ट्रैक्शन ऑफ कंट्रोल का button. So that's all from the front. Amazing यार, मतलब मैं तो इसको टेन ऑन टेन देना चाहूँगा। एक्सटीरियर तो इन्होंने मतलब इतना अच्छा इसमें दिया ही है टॉप वेरिएंट जैसा, बट इंटीरियर भी अमेजिंग है। अब बात कर लेते हैं रेयर में। कार हो चुकी है लॉक, तो इस तरह से मिल जाता है रेयर में भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम डोर पैनल। यहाँ पर भी सॉफ्ट टच मिल जाता है फैब्रिक में, पावर विंडो, सिल्वर फिनिशिंग, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है यार। मतलब लोगों के मन में ये होता है ना कि बेस वेरिएंट लेंगे तो यार विंडो हाथ से चढ़ानी पड़ेगी एंड काफ़ी बेसिक सा मिलेगा इंटीरियर, तो इस कार में वो चीज़ कम्प्लीटली सॉर्ट आउट कर दी निसान ने। काफ़ी ज़्यादा मतलब आपको टॉप वेरिएंट जैसे मिल जाता है door panel. And seats are very comfortable, fix head and adjustable headrest, amazing. Base variant में फ्रंट में भी एंड रेयर में भी मिल जाता है इसमें adjustable headrest and recline angle, everything is good. Front seat मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है and you can see the leg space, amazing, काफ़ी अच्छा मिल जाता है लेग स्पेस। एंड सीट्स का कंफर्ट भी अच्छा खासा है, no doubt. You can see window area ने यहाँ पर भी ग्लास मिल जाता है इस तरह से।
You can see. And front में तो मिलते ही है लैम्प, रेयर में भी मिल जाता है एक halogen lamp, amazing. And you can see the front dashboard view, amazing यार, मतलब कार काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है अंदर से। एंड अब चेक कर लेते हैं इसका बूट स्पेस किस तरह से मिल जाता है इसमें बूट स्पेस। तो बूट स्पेस इसका आपको फ्रंट से ओपन करना पड़ेगा, पीछे कोई रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह इसमें नहीं मिलेगा बेस वेरिएंट में। तो यहाँ पर आ जाता है बटन, इस तरह से उसको नीचे दबाओ एंड इस तरह से मिल जाता है इसमें 336 लीटर्स का boot space, you can see. So boot space काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। एंड इसको कर देते हैं यहाँ से क्लोज। सो रेयर लुक जो है ना इस कार का वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है एंड फ्रंट लुक तो ऑब्वियसली इसमें अच्छा मिल ही जाता है। So that's all guys for this Nissan Magnite. I hope you have like this video. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना एंड चैनल सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.